नमस्कार दोस्तों, Sharan Classes में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं हिंदी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को, जो कि आगे आने वाले एग्जाम, बिहार दरोगा के मेंस एग्जाम और बिहार एसएससी के मेंस एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस सेट में जितने भी क्वेश्चंस आज हम प्रैक्टिस करेंगे वो सारे क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए हर एक सवाल को हल करें, किसी भी क्वेश्चन को स्किप न करें और वीडियो को पूरा अंत तक देखें, क्योंकि कोई भी सवाल इनमें से आपके एग्जाम में रिपीट हो सकता है। तो वीडियो को ध्यान से देखें। उससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन और एग्जाम से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तवर्ग का उच्चारण स्थान क्या है? तवर्ग का उच्चारण स्थान बताना है। आंसर है ऑप्शन बी दंत। तवर्ग का उच्चारण स्थान है दंत। जिनका उच्चारण दंत से हो वे दंत वर्ण कहलाते हैं। जैसे कि त, तवर्ग आता है जो भी, वो सारे आपको दंत से उच्चारण किए जाते हैं। इसके अलावा ल और स ये भी दो वर्ण हैं, इन्हें हम दांत से बोलते हैं। तो ये सारे आ जाएंगे आपको दंत में। तो याद रखिएगा तवर्ग और उसके अलावा ल और स, इनका उच्चारण स्थान दंत है। अगला सवाल है, फूल कौन सा संज्ञा है? फूल कौन सा संज्ञा है? आंसर है ऑप्शन बी जातिवाचक संज्ञा। फूल जो है ये आपको जातिवाचक संज्ञा है। समझ लीजिए जातिवाचक संज्ञा क्या होता है। जिस संज्ञा से प्राणी या वस्तु की संपूर्ण जाति का बोध हो उसे हम जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। तो ये जो फूल, ये जो शब्द है ये आपको जातिवाचक संज्ञा है, क्योंकि फूल से पूरे पुष्प की जाति का पता चल रहा है। तो ये हो जाएगा आपका जातिवाचक संज्ञा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाक कौन सा लिंग है? नाक कौन सा लिंग है? आंसर है ऑप्शन बी स्त्रीलिंग। नाक स्त्रीलिंग है। नाक ये जो शब्द है ये स्त्रीलिंग शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छ, त्र और ज्ञ ये तीनों कौन सा व्यंजन है? छ, त्र और ज्ञ ये कौन सा व्यंजन है? आंसर है ऑप्शन ए संयुक्त व्यंजन। संयुक्त व्यंजन क्या होता है ये जान लीजिए। दो या दो से अधिक व्यंजनों के मेल से बनने वाले व्यंजन को हम संयुक्त व्यंजन कहते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर ये जो त्र शब्द देख रहे हैं ये दो वर्णों से मिलकर के बना है, यानी कि ये दो व्यंजन से मिलकर के बना है। कौन कौन सा? त धन र, तब जाकर हुआ है त्र। तो ये जो आपको व्यंजन है ये संयुक्त व्यंजन है। I hope आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवयुवक कौन सा समास है? नवयुवक कौन सा समास है?
आंसर है ऑप्शन ए कर्मधारय समास। नवयुवक नवयुवक कर्मधारय समास है। कर्मधारय समास क्या होता है ये समझ लीजिए। वह समास जिसका पहला पद विशेषण और दूसरा पद विशेष्य होता है, वैसे समास को हम कर्मधारय समास कहते हैं। तो नवयुवक ये जो शब्द है ये आपका कर्मधारय समास है। अगला सवाल है, मैं आज नहीं पढ़ूंगा, ये किस प्रकार का वाक्य है? मैं आज नहीं पढ़ूंगा। आंसर है ऑप्शन ए निषेधवाचक वाक्य, यानी कि यहाँ पर आपको प्रोहिबिशन दिखाया जा रहा है कि मैं आज नहीं पढ़ूंगा। तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए निषेधवाचक वाक्य। अगला सवाल है, मैं कौन सा पुरुष है? मैं, ये जो मैं शब्द है ये कौन सा पुरुष है? आंसर है ऑप्शन ए उत्तम पुरुष। मैं उत्तम पुरुष शब्द है। उत्तम पुरुष क्या होता है इसे समझ लीजिए। उत्तम पुरुष वह होता है जो बोलता है, इसे हम वक्ता भी कहते हैं। यानी कि जो बोलता है या उसे हम वक्ता भी कहते हैं, वो आपका हो गया है उत्तम पुरुष, यानी कि बोलने वाला, जिसे हम इंग्लिश में फर्स्ट पर्सन बोलते हैं। जैसे एग्जाम्पल में हो गया मैं, मुझे, मेरा, मेरी, ये सारी से जिसे हम इंग्लिश में आई भी बोलते हैं ना फर्स्ट पर्सन में, वही हो गया आपका उत्तम पुरुष, जिसे हम हिंदी में उत्तम पुरुष कहते हैं। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अगला है, पुस्तक कौन सा शब्द है? तद्भव, तत्सम, देशज या विदेशज। पुस्तक ये जो शब्द है ये किस प्रकार का शब्द है? आंसर है ऑप्शन बी तत्सम शब्द। पुस्तक जो शब्द है ये तत्सम शब्द है। तत्सम शब्द क्या होता है ये समझिए। संस्कृत के वैसे शब्द जिनका यूज़ हम हिंदी में डायरेक्ट कर लेते हैं ज्यों का त्यों, उनका उसमें हम किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं करते हैं, तो वैसे शब्द को हम तत्सम शब्द कहते हैं। तो ये जो पुस्तक शब्द हुआ ये संस्कृत का शब्द है, तो इसे हम तत्सम शब्द कहेंगे। और यदि पुस्तक की जगह हम किताब का प्रयोग करें तो वो आपका हो जाएगा तद्भव शब्द। आई होप क्लियर हो गया होगा कि पुस्तक ये जो शब्द है ये तत्सम शब्द है, और इसे अगर हम परिवर्तित करके किताब पढ़ें तो ये हमारा हो जाएगा तद्भव शब्द। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से अशुद्ध शब्द कौन सा है? एकत्र, नीरस, मंत्रिमंडल या फिर योगीराज। इन चार शब्दों में से कौन सा शब्द अशुद्ध है? आंसर है ऑप्शन सी मंत्रिमंडल। मंत्रिमंडल यहाँ पर गलत है, इसमें त्रुटि है। मंत्री में जो त्रि, त्रि में आपको छोटी ई यूज होगा, तो यहाँ पर ये आपको गलत है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मंत्रिमंडल। नेक्स्ट क्वेश्चन है दसवां, निम्नलिखित में से आग का पर्यायवाची शब्द नहीं है। आग का पर्यायवाची शब्द इन चारों में से कौन सा नहीं है? आंसर है ऑप्शन डी विपथगा। विपथगा ये आग का पर्यायवाची शब्द नहीं है। विपथगा का मतलब होता है अलगाव, जिसे हम इंग्लिश में सेपरेशन बोलते हैं। तो ये जो है ये आग का पर्यायवाची शब्द नहीं है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी विपथगा। अगला सवाल है, विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? विशेषण कितने प्रकार के होते हैं?
आंसर है ऑप्शन बी, चार प्रकार के। विशेषण चार प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं? गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण और सार्वनामिक विशेषण। तो विशेषण चार प्रकार के होते हैं, गुणवाचक, संख्यावाचक, परिमाणवाचक और सार्वनामिक विशेषण। आई होप क्लियर हो गया होगा। अगला सवाल, पेड़ से फल गिरा, इस वाक्य में से किस कारक की विभक्ति है? ये जो सेंटेंस लिखा है पेड़ से फल गिरा, इसमें ये जो से शब्द का प्रयोग हुआ है ये किस कारक की विभक्ति है? आंसर है ऑप्शन बी, अपादान कारक। से अपादान कारक की विभक्ति है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अपादान कारक। अगला सवाल है, महाशय शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या होगा? महाशय शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या होगा वो आप बताएं। आंसर है ऑप्शन सी, महाशया। महाशया महाशय शब्द का स्त्रीलिंग रूप है। यहाँ आप कंफ्यूज नहीं होइएगा, आप इसके साथ साथ वर्तनी को भी देखते चलिएगा, क्योंकि हो सकता है एग्जाम में महाशया अलग अलग तरह से दो तीन लिख करके आपको दे दे, तो आप कंफ्यूज ना हो, इसलिए महाशया का आप वर्तनी भी देखते चलिए हर एक सवाल का। तो आगे बढ़ते हैं, समुच्चय का सही संधि विच्छेद क्या है? समुच्चय का सही संधि विच्छेद बताएं। आंसर है ऑप्शन बी, समधन उतधन चय। समुच्चय का सही संधि विच्छेद है समधन उतधन चय। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला सवाल है, व्याकरण जानने वाला वाक्य के लिए एक शब्द बताएं। आपको बताना है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। व्याकरण जानने वाला को हम क्या कहते हैं? व्याकरण जानने वाले को हम वैयाकरण कहते हैं। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, वैयाकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द इनमें से कौन सा है? सुसुप्ति किस प्रकार हम लिखेंगे, उसकी शुद्ध वर्तनी क्या होगी वो आप बताएं। सुसुप्ति ये जो सी में जिस प्रकार लिखा हुआ है ये है शुद्ध वर्तनी सुसुप्ति का। तो आंसर होगा ऑप्शन सी, जिस प्रकार ऑप्शन सी में सुसुप्ति लिखा है ये है शुद्ध वर्तनी। इस चीज़ को याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, इनमें से कौन स्वर संधि का उदाहरण है? आपको बताना है कि इन चारों में से कौन सा स्वर संधि का उदाहरण है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पवन। पवन ये स्वर संधि का उदाहरण है। अब स्वर संधि में भी ये स्वर संधि देखिए पांच तरह के होते हैं। एक होता है दीर्घ संधि, फिर है गुण संधि, फिर वृद्धि संधि, यण संधि और अयादि संधि। तो ये जो पवन शब्द है ये स्वर संधि में भी अयादि संधि का भाग है। तो याद रखिएगा स्वर संधि का अयादि संधि जो होगा उसका उदाहरण है पवन। आई होप क्लियर हो गया होगा। अगला सवाल है, सन्मति का सही संधि विच्छेद कौन सा होगा? चार ऑप्शन दिए हैं, आपको बताना है कि सन्मति का सही संधि विच्छेद इनमें से कौन सा है। आंसर है ऑप्शन बी, सतधन मति। सतधन मति सन्मति का सही सही संधि विच्छेद है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सतधन मति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समास कितने प्रकार के होते हैं? समास कितने प्रकार के होते हैं वो आप बताएं।
आंसर है ऑप्शन सी, छः प्रकार के। समास टोटल छः प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं ये जान लीजिए। समास में हो गया आपको तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्विगु समास, बहुव्रीहि समास, अव्ययी भाव समास और द्वंद्व समास। समझ गए? समास कितने प्रकार के होते हैं? छह प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्विगु समास, बहुव्रीहि समास, अव्ययी भाव समास और द्वंद्व समास। क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं। ओह, यह पिट ही गया, इनमें यह ये जो सेंटेंस है ये किस प्रकार का वाक्य है? ओह, यह पिट ही गया, ये जो वाक्य है ये विस्मयवाचक वाक्य है, क्योंकि ये सेंटेंस आप पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि यहाँ पे विस्मय का प्रदर्शन हो रहा है, तो इसलिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, विस्मयवाचक वाक्य। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से अशुद्ध शब्द कौन सा है वो आपको बताना है। चार ऑप्शन दिए हैं, इनमें से आपको अशुद्ध वाक्य, अशुद्ध जो भी शब्द है इन चारों में से वो आप बताइए। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, साप्ताहिक। साप्ताहिक शब्द गलत है, रियल में जो सही होता है वो होता है साप्ताहिक, यानी कि यहाँ पे आ की मात्रा छूट रहा है तो इसलिए ये गलत शब्द है, साप्ताहिक सही होता है। और बाकी जो ऑप्शन में वीणा, वाष्प, सिंदूर, ये सही, ये सारे सही हैं। तो आंसर हो गया आपका ऑप्शन ए, साप्ताहिक होना चाहिए, लिखा हुआ है साप्ताहिक। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से इच्छा का पर्यायवाची शब्द नहीं है। इच्छा का पर्यायवाची शब्द इनमें से कौन सा नहीं है? आंसर है ऑप्शन सी, यातना। यातना ये इच्छा का पर्यायवाची शब्द नहीं है। यातना का अर्थ होता है किसी को प्रताड़ित करना, यानी कि जिसे हम इंग्लिश में टॉर्चर करना कहते हैं, वो इसका मतलब हुआ। तो टॉर्चर करना, यातना, ये इच्छा का पर्यायवाची शब्द नहीं है। जबकि लिप्सा, कामना और स्पृहा, ये सारे तीनों जो अन्य शब्द हैं ये इच्छा के पर्यायवाची शब्द हैं। समझ में आ गया? आगे बढ़ते हैं। रचना की दृष्टि से शब्दों के कितने भेद हैं? रचना की दृष्टि से शब्दों के कितने भेद हैं? तो शब्दों के तीन भेद हैं। रचना की दृष्टि से शब्दों के तीन भेद होते हैं। कौन-कौन से होते हैं वो जान लीजिए। रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द और योग रूढ़ शब्द। रचना की दृष्टि से तीन, तीन होते हैं भेद। कौन-कौन से? तो रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द और योग रूढ़ शब्द। क्लियर हो गया? आगे बढ़ते हैं। वह कुल्हाड़ी से वृक्ष काटता है, इस वाक्य में से किस कारक की विभक्ति है? वह कुल्हाड़ी से वृक्ष काटता है, यहाँ पर आपको हो जाएगा करण कारक, यानी कि करण से। आपको कंफ्यूजन होगा कि इसके पहले जो क्वेश्चन आया था उसमें अपादान से लिखा था और यहाँ पर जो ये वह कुल्हाड़ी से वृक्ष काटता है, यहाँ पर से का जो प्रयोग हुआ है ये करण कारक है। तो दोनों में क्या अंतर है ये जान लीजिए।
अपादान कारक देखिए, जब किसी सेंटेंस को आप पढ़ें और उससे अलगाव लगे, जहाँ पर से का जो ये शब्द है इसका यूज हो अलगाव के लिए, तो वहाँ पर हम अपादान कारक कहेंगे। और जब नॉर्मल से का यूज़ हो तो वहाँ पर हम करण कारक कहेंगे। जैसे कि उस सवाल में था कि पेड़ से फल गिरा, तो यहाँ पर आपको जो पेड़ से फल गिर रहा है तो यहाँ पे अलगाव दिख रहा है, क्योंकि पेड़ से फल अलग हो रहा है। तो जब भी अलगाव दिखे तो समझ लीजिएगा कि वहाँ पे अपादान कारक होगा, जहाँ पे से का यूज़ हुआ है। और यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि वह कुल्हाड़ी से वृक्ष काटता है, तो कुल्हाड़ी से वृक्ष काट रहा है, कहीं कुछ इसमें अलगाव नहीं दिख रहा है, तो इसलिए ये हो जाएगा करण कारक। आई होप आपको अपादान कारक और करण कारक में क्लियर हो गया होगा डिफरेंस क्या है। आगे बढ़ते हैं। नेता शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या होगा? नेता शब्द का स्त्रीलिंग रूप बताइए। आंसर है ऑप्शन ए नेत्री। नेता शब्द का स्त्रीलिंग रूप हो जाएगा नेत्री। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत लोग इस क्वेश्चन में कंफ्यूज हो गए होंगे, तो इसलिए याद रखिएगा नेता का सही जो स्त्रीलिंग रूप है वो है नेत्री। बहुत तो सोच रहे होंगे नेतिन भी हो सकता है, बट ऐसा नहीं है, नेता का सही शब्द होगा स्त्रीलिंग में नेत्री। अगला सवाल है, महेंद्र का सही संधि विच्छेद क्या है? महेंद्र का संधि विच्छेद क्या होगा वो आप बताएं। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, महेंद्र का सही संधि विच्छेद हो जाएगा महाधन इंद्र। महाधन इंद्र यानी कि महेंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुनासिक का संबंध होता है। अनुनासिक का संबंध किससे होता है? तो नाक और मुंह दोनों से। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, नाक और मुंह दोनों। अनुनासिक का संबंध होता है नाक और मुंह दोनों से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो पहले कभी न हुआ हो, यानी कि जो पहले कभी न हुआ हो उसे हम क्या कहेंगे? ये आपको बताना है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। जो पहले कभी न हुआ हो उसे हम अभूतपूर्व कहेंगे। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अभूतपूर्व। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीणा पाड़ी कौन सा समास है? वीणा पाड़ी कौन सा समास है? तो ये आपको बहुव्रीहि समास है। तो आंसर हो गया ऑप्शन सी, बहुव्रीहि समास। अब बहुव्रीहि समास क्या होता है इसे समझ लीजिए। देखिए, बहुव्रीहि समास में कोई भी पद प्रधान नहीं होता है। दोनों पद यानी कि पूर्व पद और उत्तर पद, ये दोनों पद जो होते हैं वो गौण होते हैं और दोनों पदों के मिलने से एक तीसरा अर्थ सामने आता है। जैसे कि यहाँ पर ये वीणा पाड़ी है, इसके मिलने से जो ये नया नया अर्थ सामने आया है वो है सरस्वती, यानी कि वीणा पाड़ी का अर्थ हुआ सरस्वती। तो ये जो समास है ये बहुव्रीहि समास है, यानी कि इसमें दोनों पद गौण होते हैं, कोई भी पद प्रधान नहीं होता है। आई होप क्लियर हो गया होगा। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से अशुद्ध शब्द कौन सा है?
आपको बताना है कि इन चारों में से किसका स्पेलिंग रॉन्ग है, यानी कि अशुद्ध शब्द है। आंसर है ऑप्शन डी नक्षत्र। नक्षत्र इस प्रकार नहीं लिखा जाता है, यहाँ पे जो छ ये है ये आपको गलत है, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला है, निम्नलिखित में से पानी का पर्यायवाची शब्द नहीं है। पानी का पर्यायवाची शब्द इन चारों में से कौन सा नहीं है? तो आंसर है ऑप्शन बी सर। सर ये जो शब्द है ये पानी का पर्यायवाची शब्द नहीं है। सर मतलब जैसे कि सरोवर, झील, ये सब हो गए सर, तो ये पानी का पर्यायवाची शब्द नहीं हुआ। जबकि अम्बु, मेघपुष्प और नीर ये सारे पानी के पर्यायवाची शब्द हो जाएंगे। तो आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन बी सर, क्योंकि ये पानी का पर्यायवाची शब्द नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उर्वरा शब्द के लिए क्या वाक्यांश होगा, यानी कि उर्वरा शब्द का क्या अर्थ होगा वो आप बताएं। उर्वरा शब्द का अर्थ होता है उपजाऊ भूमि, तो यहाँ पे हो जाएगा आपको ऑप्शन डी उपजाऊ भूमि। उर्वरा यानी कि फर्टाइल, तो जैसे कि हम फर्टाइल लैंड को बोलते हैं ना उपजाऊ भूमि, तो यहाँ पर वही हुआ उर्वरा शब्द के लिए उपजाऊ भूमि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाषा शब्द संस्कृत के किस धातु से बना है? संस्कृत के किस धातु से भाषा शब्द का निर्माण हुआ है वो आप बताएं। तो आंसर है ऑप्शन डी भास। भास ये जो शब्द है इससे आपको भाषा का निर्माण हुआ। ये संस्कृत का एक धातु, धातु है जिससे जिससे भाषा शब्द का निर्माण हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्य को नए ढंग से करने की पद्धति को हम क्या कहेंगे? कार्य को नए ढंग से करने की पद्धति को नवीनीकरण कहते हैं, यानी किसी काम को नए ढंग से किया जाए तो हम उसे नवीनीकरण कहेंगे। इनोवेटिव थिंग्स जैसे कि नया ढंग से करेंगे तो उसे हम क्या कहेंगे? नवीन, नवीनीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न तीन में न तेरह में, इस, इस मुहावरे का क्या अर्थ हुआ? न तीन में न तेरह में। आंसर है ऑप्शन डी किसी काम का न होना। न तीन में न तेरह में का अर्थ हुआ किसी भी काम का न होना, यानी कि बेकार। न तीन ही में है न तेरह में है, इसका मतलब हुआ किसी काम का न होना बेकार। अगला सवाल है, बिल्ली को पहले ही दिन मारना चाहिए, ये लोकोक्ति है। आपको बताना है इसका क्या अर्थ होगा कि बिल्ली को पहले ही दिन मारना चाहिए। आंसर है ऑप्शन ए, भय का समन शुरू में ही कर देना चाहिए, यानी कि अगर कोई प्रॉब्लम खड़ा हो तो उसे पहले ही ख़त्म कर देना चाहिए, भय का समन शुरू में ही कर देना चाहिए, ये इस लोकोक्ति का अर्थ हो गया। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, भय का समन शुरू में ही कर देना चाहिए। अगला सवाल है, अवनी का विलोम शब्द कौन सा है? आपको बताना है कि इनमें से अवनी का विलोम शब्द कौन सा है। अवनी का विलोम शब्द है अंबर, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अंबर।
अवनी का अपोजिट है अंबर। आंसर हो गया ऑप्शन सी। आगे बढ़ते हैं, अगर मगर करना, ये जो मुहावरा है अगर मगर करना, इसका क्या अर्थ होता है? तो आंसर है ऑप्शन बी, बहाने बनाना। अगर मगर करना यानी कि बहाने बनाना। जब किसी को कुछ बोला जाता है वो अगर मगर इधर उधर करने लगता है, यानी कि, यानी कि समझ लीजिए कि वो बहाने बना रहा है। तो अगर मगर करना का मतलब हुआ बहाने बनाना। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बहाने बनाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध शब्द कौन सा है? सच्चिदानंद। सच्चिदानंद को हम किस प्रकार लिखेंगे वो आपको बताना है, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द। आंसर है ऑप्शन बी, जिस प्रकार ऑप्शन बी में सच्चिदानंद लिखा हुआ है ये है आपका शुद्ध वर्तनी सच्चिदानंद का, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला सवाल है, पवन का सही संधि विच्छेद क्या होगा? पवन शब्द का सही सही संधि विच्छेद आपको बताना है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पो धन अन। पवन, पवन का सही संधि विच्छेद है पो धन अन। अभी मैंने आपको कुछ देर पहले बताया था कि ये जो पवन शब्द है ये स्वर संधि के अंतर्गत अयादि संधि में आता है। तो ये अयादि संधि का उदाहरण है पो धन अन, जिसे हम पवन, जिससे पवन का निर्माण होगा। तो पवन का सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? पो धन अन। आगे बढ़ते हैं, प्रश्नादि के उत्तर की अपेक्षा करने वाला, इसे हम क्या कहेंगे? प्रश्नादि की, प्रश्नादि के उत्तर की अपेक्षा करने वाला क्या कहलाएगा? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, उत्तरापेक्षी। प्रश्नादि के उत्तर की अपेक्षा करने वाला उत्तरापेक्षी। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, उत्तरापेक्षी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कान काटना, इस मुहावरे का क्या अर्थ हुआ? कान काटना ये जो मुहावरा है इसका क्या अर्थ होगा? आंसर है ऑप्शन बी, चतुर होना। जब कोई बहुत ही तेज तरार होता है, चतुर होता है, चालाक होता है, तो उसे हम बोलते हैं कान काटना वाला। तो यानी कि कान काटना ये जो मुहावरा है इसका अर्थ हो गया चतुर होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैसी बहे बयार पीठ तब जैसी दीजै, इस लोकोक्ति का क्या अर्थ है? जैसी बहे बयार पीठ तब जैसी दीजै, यानी कि ये जो लोकोक्ति है इसका आपको अर्थ बताना है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, समय का रुख देखकर काम करते रहना चाहिए, यानी कि जैसी परिस्थिति हो उस हिसाब से उसके अनुकूल काम करना चाहिए, ये इस लोकोक्ति का अर्थ हो गया। आगे बढ़ते हैं, वीरगाथा काल के सर्वश्रेष्ठ कवि किसे माना जाता है? वीरगाथा काल के समय में जो सर्वश्रेष्ठ कवि थे उनका क्या नाम है? आंसर है ऑप्शन ए, चंदबर दाई। चंदबर दाई जिन्होंने पृथ्वीराज रासो लिखा है, ये वीरगाथा काल के सर्वश्रेष्ठ कवि माने जाते हैं। तो आंसर हो जाएगा option A, Chandbar Dai. Next question है, चिकना घड़ा होना, ये जो मुहावरा है चिकना घड़ा होना, इसका क्या तात्पर्य है, यानी कि इसका क्या अर्थ है चिकना घड़ा होना? आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, निर्लज होना, यानी कि बेशरम होना, निर्लज हो जाना। तो चिकना घड़ा होना का अर्थ है निर्लज होना।
आगे बढ़ते हैं, तरुण का विपरीतार्थक शब्द बताइए। ये जो तरुण शब्द है इसका विपरीतार्थक अपोजिट क्या होगा? तरुण मतलब होता है जवान, तो इसका उल्टा हो जाएगा वृद्ध यानी कि ओल्ड। तो तरुण शब्द का विपरीतार्थक शब्द हो जाएगा वृद्ध। आगे बढ़ते हैं, उत्धन हार के योग से कौन सा शब्द बनेगा? उत्धन हार, ये जो इसका अगर हम संधि करेंगे तो किस शब्द का निर्माण होगा? उत्धन हार। आंसर है ऑप्शन बी उद्धार। उत्धन हार से बनेगा उद्धार, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। आगे बढ़ते हैं, तलवार की धार पर चलना का क्या अर्थ हुआ? तलवार की धार पर चलना का क्या अर्थ होगा वो आप बताएं। तलवार की धार पर चलना का अर्थ हुआ कठिन कार्य करना, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कठिन कार्य करना। याद रखिएगा, तलवार की धार पर चलना का अर्थ होता है कठिन कार्य करना, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तू डाल डाल मैं पात पात, इस मुहावरे का क्या अर्थ हुआ? तू डाल डाल मैं पात पात, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी दोनों चालाक। तू डाल डाल मैं पात पात, इसका अर्थ हो गया दोनों चालाक, यानी कि जब दो व्यक्ति दोनों ही चालाक होते हैं तो इस मुहावरे का यूज़ किया जाता है कि तू डाल डाल तो मैं पात पात। क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं, हे का विलोम शब्द कौन सा है? हे जो शब्द है इसका विलोम शब्द आपको बताना है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ग्राह्य। हे का विलोम शब्द हो जाएगा ग्राह्य, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। तो दोस्तों आज के जितने भी क्वेश्चंस थे, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, हमने इस वीडियो में कवर कर लिया है। यदि आपको किसी प्रकार का डाउट हो तो आप मुझे कमेंट में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और आप अगर आपको इस वीडियो में कोई कमी दिखी हो या फिर आप कुछ और भी इसमें नया ऐड करना चाहते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं। और साथ ही साथ इन 50 क्वेश्चंस में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं वो भी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, ताकि इससे पता चल पाएगा कि आप लोग का अभी लेवल क्या रहा है। और जितने भी स्टूडेंट इस वीडियो को देखेंगे उससे आप लोगों को पता चल जाएगा कि सबकी तैयारी कैसी चल रही है, तो एक तरह का अच्छा रहेगा। तो इसलिए यदि आपको किसी प्रकार कोई डाउट हो तो कमेंट कर लें, या फिर कोई आपको नया चीज़ चाहिए तो पूछ सकते हैं। और साथ ही साथ यदि आपको दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और साथ ही साथ अपने दोस्तों में भी इस वीडियो को शेयर करें, ताकि वो भी इस वीडियो को देख करके अपनी हिंदी की तैयारी को कर सकें। तब तक के लिए bye and thank you for watching this video.
Yeah.